Hello students, welcome to MOS classes. आज हम एट्थ क्लास इंग्लिश NCERT की बुक It So Happened के chapter number ten the comet two को रीड करेंगे। तो ये जो स्टोरी है स्टूडेंट्स, ये दो पार्ट्स में बटी हुई है। इसका पहला पार्ट हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं चैप्टर नाइन की रीडिंग वीडियो में, जिसमें हमने ये पढ़ा था कि जो दत्तादा होते हैं वो एक नया कॉमेट ढूंढते हैं, एक नया धूमकेतु ढूंढते हैं और बाद में ये पता चलता है कि वो जो धूमकेतु है वो धरती से टकराने वाला है। तो उसके बाद हम दो साइंटिस्टों के बारे में भी पढ़ते हैं जो कि हमने उस चैप्टर में पढ़ा था, नाइन चैप्टर में पढ़ा था कि जेम्स और सर जॉन आपस में विचार विमर्श करते हैं कि वे लोग पूरी दुनिया से साइंटिस्ट को बुलाएँगे गुप्त रूप से, उनकी एक मीटिंग होगी और उसमें वो ये निर्णय लेंगे, ये विचार विमर्श करेंगे कि इस कॉमेट को जो दत्तादा ने ढूंढा था, इस कॉमेट को धरती से टकराने से कैसे रोका जाए। तो अब हम chapter number ten the comet two में इसी स्टोरी को कंटिन्यू करते हैं कि जब सर जॉन और जेम्स की वो मीटिंग पूरी हो गई, जो उन्होंने विचार विमर्श करना था वो कर लिया, उसके बाद सर जॉन जेम्स को उसके होटल में छोड़कर आए। उस समय तक रात के बाद का जो एक बजे का समय होता है, जिसे हम सुबह के एक बजे का समय भी कहते हैं, वो सुबह के एक बज चुके थे और सड़कों पर भीड़ बिल्कुल भी नहीं थी। और जेम्स ने अपनी होटल की खिड़की से ऊपर आसमान की तरफ देखा तो उसने देखा हर तरफ स्टार्स ही स्टार्स थे। तो तब उसने सोचा कि इन्हीं स्टार्स के बीच में, इन्हीं सितारों के बीच में कहीं पर कॉमेट दत्ता भी है जो धरती से टकराने की तरफ बढ़ रहा है। और वो ये सोचकर हैरान हो रहा था कि ये विश्वास करना कितना मुश्किल है कि ऐसी शांत रात में एक प्राकृतिक आपदा है जो धरती की तरफ बढ़ रही है। तब जेम्स के मन में एक क्षण के लिए ये ख्याल भी आया कि क्या उसने अपनी कैलकुलेशंस बिल्कुल सही कही थी, करी थी, क्या ये बात बिल्कुल सच में सही है कि वो जो कॉमेट दत्ता है वो वाकई में धरती से टकराने वाला है कुछ ही महीनों के अंदर। जैसा कि पिछले चैप्टर में हमने देखा था कि जेम्स ने सर जॉन को बताया था कि 10 महीने में वो जो कॉमेट दत्ता है वो धरती से टकरा जाएगा। और उसके बाद इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि फिर वो मीटिंग होती है जिसमें सारी दुनिया से एक्सपर्ट्स को बुलाया जाता है गुप्त रूप से, और वहाँ पर जेम्स के मन में सर जॉन के बारे में जो भी डाउट्स होते हैं वो सारे क्लियर हो जाते हैं जब वो उन सब लोगों के नामों की लिस्ट देखता है कि वहाँ पर किन किन लोगों को बुलाया गया है। वहाँ पर एस्ट्रोनॉमर्स को बुलाया गया था, कंप्यूटर साइंटिस्ट को बुलाया गया था, न्यूक्लियर फिजिसिस्ट को बुलाया गया था, स्पेस स्पेस टेक्नोलॉजिस्ट को बुलाया गया था, बायोलॉजिस्ट को बुलाया गया था और विशेष तौर पर सर जॉन ने मिस्टर मनोज दत्ता को भी वहाँ पर बुलाया था, जिनसे इन सब की शुरुआत हुई थी।
और उसके बाद यहाँ पर हमें यह बताया गया है कि जो कॉन्फ्रेंस थी, ये जो मीटिंग थी, ये बिल्कुल सीक्रेट रूप में चली, लगभग ये पूरे एक हफ़्ते तक चली थी। और उसके इस मीटिंग में क्या किया गया, जितने भी एक्सपर्ट्स थे उन्होंने जेम्स फोर्सिथ की जो कैलकुलेशंस थी उनको मैच किया कॉमेट दत्ता की करंट ऑब्जर्वेशंस के साथ, करंट लोकेशन के साथ। और उन्होंने ये पाया कि मिस्टर जेम्स ने जो भी कैलकुलेशंस की थी वो बिल्कुल सही थी और इस कॉमेट से बचा नहीं जा सकता था। ये पूरी संभावना थी कि धरती से आकर टकरा जाएगा। हालाँकि एक छोटी सी संभावना ये भी थी कि हो सकता है कि अर्थ के एटमॉस्फेयर को सिर्फ़ छू कर निकल जाए और अर्थ से ना टकराए, लेकिन ये जो संभावना थी ये इतनी स्ट्रांग नहीं थी कि इस बात को हम लाइटली में नहीं ले सकते थे। साइंटिस्टों ने ये सोचा कि ये जो संभावना है कि ये कॉमेट आएगा, धरती के एटमॉस्फेयर से छू कर निकल जाएगा, हम ये बात सोचकर आराम से नहीं बैठ सकते, क्योंकि ज़्यादा पॉसिबिलिटी यही लग रही थी कि ये कॉमेट आएगा और धरती से टकरा जाएगा। और उसके बाद जो एक्सपर्ट्स वहाँ पर थे उन्होंने बहुत सारे कामों पर विचार किया कि क्या क्या किया जा सकता है। एक तो ये भी सोचा गया कि ज़मीन के अंदर अंडरग्राउंड बंकर्स बनाए जाए और उसमें लोगों को रखा जाए, लेकिन ये प्रैक्टिकल नहीं था, इसलिए इस बात को ख़त्म कर दिया गया कि ये प्रैक्टिकल नहीं है। उसके बाद उन्होंने सोचा कि हमें धूमकेतु पर अटैक ही करना पड़ेगा, जिससे कि धूमकेतु अपने रास्ते से हट जाए और धरती से टकराए बिना वहाँ से निकल जाए। इसके बाद इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि एक्सपर्ट्स फिर इस डिसीज़न पर पहुँचे, इस निर्णय पर पहुँचे कि धरती पर जितना भी न्यूक्लियर पावर था, उस सबको इकट्ठा करना पड़ेगा और किसी रॉकेट के द्वारा उसे अंतरिक्ष में भेजना पड़ेगा। और जब ये रॉकेट जिसमें न्यूक्लियर पावर होगी, जब ये बिल्कुल उस कॉमेट दत्ता के पास चला जाएगा तो रिमोट कंट्रोल के द्वारा उसे ब्लास्ट कर दिया जाएगा, जिससे कि जब वो बिल्कुल उसके पास हो और उससे टकराने ही वाला हो तो ये जो धूमकेतु के पास आ जाएगा रॉकेट और उसको ब्लास्ट किया जाएगा तो इसमें जो न्यूक्लियर पावर होगी वो उस जो धूमकेतु होगा, जो कॉमेट होगा, उसके रास्ते को बदल देगी और वो उसे धकेल कर एक अलग डायरेक्शन में ले जाएगी, जिससे कि वो जो कॉमेट दत्ता है वो धरती से टकराए बिना ही चला जाएगा। और इसके लिए उन्होंने टाइम टेबल भी बनाया कि कौन कौन से दिन पर क्या क्या काम करना था और इस प्रोजेक्ट को उन्होंने नाम दिया प्रोजेक्ट लाइट ब्रिगेड। तो सबसे पहले यहाँ पर डेट आती है अक्टूबर टेन। ये डिसाइड किया गया कि अगर वो धूमकेतु अपने आप खत्म नहीं हो जाता या अपना रास्ता नहीं बदल लेता तो 10 अक्टूबर को एक स्पेसक्राफ्ट, एक अंतरिक्ष यान में न्यूक्लियर पावर भर के न्यूक्लियर का जितना भी सामान है वो भर के उसे लॉन्च कर दिया जाएगा और अंतरिक्ष में छोड़ दिया जाएगा। और 15 नवंबर को जब वो रॉकेट जिसमें न्यूक्लियर पावर होगी वो बिल्कुल धूमकेतु के पास होगा, यानी लगभग टकराने वाला होगा, तो उसमें ब्लास्ट कर दिया जाएगा।
और 15 दिसंबर को अगर ये एक्सपेरिमेंट फेल होता है तो 15 दिसंबर को वह जो कॉमेट दत्ता है वो धरती से टकरा जाएगा। और अगर एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल होता है तो 15 दिसंबर ही वो दिन होगा जिस दिन ये धूमकेतु कॉमेट दत्ता धरती से कुछ दूरी से निकल जाएगा। तो एग्जैक्टली डिसाइड अब ये हुआ था कि जब वो स्पेस क्राफ्ट वो अंतरिक्ष यान जिसमें न्यूक्लियर पावर होगी, जब वो उस कॉमेट से टकराएगा तो वो ये मानकर चल रहे थे कि वो जो धूमकेतु है उसका रास्ता बदल जाएगा और वो बिना धरती से टकराए धरती के पास से निकल जाएगा, गुजर जाएगा। इसके बाद इस पैराग्राफ में हमें ये बताया गया है कि इस अभियान की ये जो एक्सपेरिमेंट किया जाना था, इसकी सफलता इस बात पर निर्भर करती थी कि वो जो कॉमेट था वो कितना बड़ा था, इसका किसी को अंदाज़ा नहीं था। सभी ये उम्मीद कर रहे थे कि वो कॉमेट ज़्यादा भारी या ज़्यादा बड़ा नहीं होगा। तब दत्ता दा ने सर जॉन मैकफरसन से पूछा कि आपकी राय में सफल सफल होने की कितनी संभावना है, क्या हम सफल हो जाएँगे? और इस समय तक दत्तादा और जो सर जॉन मैकफरसन थे, ये काफ़ी अच्छे दोस्त बन गए थे। तब सर जॉन मैकफरसन ने उनसे कहा, मिस्टर दत्ता, मैं आपको सच सच उत्तर देता हूँ, मैं 15 दिसंबर से पहले क्रिसमस का कोई प्रेजेंट नहीं खरीदूँगा। यानी कि मिस्टर जॉन मिस्टर दत्ता से ये कह रहे थे कि उन्हें कुछ पक्का नहीं था कि 15 दिसंबर को क्या होने वाला है, तो उन्होंने ये डिसाइड किया था कि 15 दिसंबर से पहले मैं क्रिसमस का प्रेजेंट नहीं खरीदूँगा। यानी कि अगर 15 दिसंबर को हम बच गए और ये जो कॉमेट है ये बिना धरती से टकराए निकल गया और हमारा एक्सपेरिमेंट सफल हो गया, तो मैं 15 दिसंबर को ही क्रिसमस प्रेजेंट खरीदूँगा, उससे पहले नहीं खरीदूँगा। और इसके बाद हमें यह बताया गया है इस पैराग्राफ में कि इस मीटिंग के बाद दत्ता दा ब्रिट, ब्रिटेन में बहुत सारी मीटिंग्स में गए। वहाँ पर उन्होंने एमेच्योर एस्ट्रोनॉमर्स और प्रोफेशनल एस्ट्रोनॉमर्स के साथ भी मीटिंग्स की। और फिर वो जब वहाँ से भारत वापस आए तो बहुत बड़ी भीड़ उनको स्वागत के लिए तैयार खड़ी थी। उनके दोस्त थे भीड़ के अंदर, कुछ सामाजिक नेता थे, स्टूडेंट्स थे और जो ऐसे भी बहुत सारे लोग थे जो उनको जानते नहीं थे, बस वैसे ही वहाँ पर खड़े थे। बहुत सारी उनको मालाएँ पहनाई गई, उनसे बहुत सारे प्रश्न पूछे गए और दत्ता दा किसी तरह से अपनी उस कार तक पहुँचे जो बहुत देर से उनकी प्रतीक्षा कर रही थी। इसके बाद इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि जब दत्ता दा अपने घर पहुँचते हैं तो उनके घर में एक पंडाल लगा होता है और वह बहुत सारी भीड़ होती है और तब वो अपनी पत्नी इंद्रानी देवी की तरफ देखते हैं जैसे कि उससे कुछ पूछना चाह रहे हो। और इंद्रानी देवी भी जानती है कि उनके पति को ये जो भीड़ भाड़ है ये पसंद नहीं है, तो वो उन्हें बताती है कि मैंने आपके लिए यज्ञ रखवाया है और पुजारियों को भी बुलाया है ताकि वो आपको आशीर्वाद दें। तब मिस्टर दत्ता कहते हैं कि तुमने ऐसा क्यों किया? इसलिए कि मैं समुद्र के रास्ते इंडिया से बाहर गया था और वापस आया हूँ। एक्चुअली पुराने ज़माने में ये माना जाता था कि अगर कोई समुद्र के रास्ते बाहर जाता है, विदेश जाता है तो वो अपवित्र हो जाता है। जबकि मिस्टर दत्ता अब इन बातों में विश्वास नहीं रखते थे। वो कहते हैं कि तुम जानती हो कि मैं इन सब बातों में विश्वास नहीं रखता हूँ और तुम जानती हो कि जितने भी काम तुम कर रही हो यज्ञ वज्ञ या फिर जो तुमने पुजारियों को बुलाया है, मेरे लिए इनका कोई मतलब नहीं है। तब इंद्रानी देवी ने शिवाजी बाबू की तरफ़ देखा, जो कि उनके हस्बैंड के यानी कि दत्ता दा के छोटे भाई थे। तब शिवाजी बाबू थोड़ा सा खासे और उन्होंने दत्ता दा से बात करी और उनसे कहा कि हम सब यहाँ पर इसलिए इकट्ठे हुए हैं कि आपने जो कॉमेट खोजा था, जो धूमकेतु खोजा था, वो दुर्भाग्यशाली है तो उसकी वजह से कोई हमें नुकसान ना हो। तो गुरुजी ने हमें ये एडवाइस दी थी कि हमें शांति यज्ञ कराना चाहिए ताकि उस कॉमेट की वजह से जो बुरी आत्माएँ हमारे यहाँ आ गई हैं, वो दूर चली जाएगी। इसीलिए हम आपके लिए ये यज्ञ करा रहे हैं और आपका इंतज़ार कर रहे थे। तब मिस्टर दत्ता ने उनसे पूछा कि क्या मैं जान सकता हूँ कि इन सब चीज़ों से क्या फ़ायदा होगा? तब उनके छोटे भाई ने उनसे कहा कि जो कॉमेट आपने खोजा है, उसका धरती पर कोई बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा इस यज्ञ की वजह से। और तब दत्ता दा भड़क उठे और उन्होंने कहा, क्या तुम नहीं जानते ये सब अंधविश्वास है? पुराने समय में तो चलो ठीक है, लोगों को नॉलेज नहीं थी, वो ये सब कर लेते थे। लेकिन आज के समय में तो लोग धूमकेतु के बारे में सब जानते हैं। हम तो कैलकुलेशन करके उनकी स्पीड पता कर सकते हैं। और अब हम ये जानते हैं साइंस की वजह से कि धरती पर जो प्राकृतिक आपदाएँ आती हैं, उनका कॉमेट से कोई लेना देना नहीं होता है। और तुम तो मुझे समझ नहीं आती कि तुम लोग साइंस की बेसिक बुक्स भी क्यों नहीं पढ़ते। तब उनके छोटे भाई ने कहा, लेकिन हमारे पूर्वजों ने तो ये कहा था कि इन सब चीज़ों के लिए यज्ञ करना ज़रूरी होता है। और इसके बाद इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि जब से दत्तादा लंदन से वापस इंडिया आए थे, तब से दत्तादा और सर जॉन मैकफरसन एक दूसरे को लेटर लिखा करते थे, चिट्ठियाँ लिखा करते थे और वो दोनों एक दूसरे की तारीफ़ भी किया करते थे। और इन चिट्ठियों में प्रोजेक्ट लाइट ब्रिगेड की तो कोई बात नहीं होती थी, लेकिन कई बार सर जॉन मैकफरसन इस प्रोजेक्ट के बारे में कोई हिंट दे दिया करते थे दत्तादा को कि प्रोजेक्ट में चल क्या रहा है। डायरेक्ट बात नहीं करते थे, हिंट दे देते थे और दत्तादा उनकी बात को समझ जाया करते थे।
और इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि इस बीच जो कॉमेट दत्ता था, वो अपने रास्ते पर आगे बढ़ता चला जा रहा था, जैसा कि भविष्यवाणी की गई थी। और फिर एक समय आने पर उसकी पूंछ लंबी हो गई, उसने सूरज के तार चारों तरफ़ चक्कर भी लगाया, लेकिन वो टूटा नहीं, ना ही वो इवेपोरेट हुआ। और फिर प्रोजेक्ट लाइट ब्रिगेड के जो साइंटिस्ट थे, वो अब इस बात को जान गए थे, समझ गए थे कि कॉमेट दत्ता की जो टक्कर थी, जो होने वाली थी अर्थ से, इसके चांसेस अब बहुत ज़्यादा थे। और अक्टूबर के बीच में मिस्टर जॉन ने, सर जॉन मैकफरसन ने दत्ता दा को एक लेटर लिखा। हालाँकि उस लेटर में बहुत सारी बातें लिखी गई थी, जैसे कि रॉयल एस्ट्रोनॉमिकल सोसाइटी के बारे में बेमौसम गर्मी के बारे में और फुटबॉल मैच के बारे में और इलेक्शन के बारे में। लेकिन उसी के बीच में लेटर में कुछ ऐसा लिखा हुआ था जिसको दत्ता दा ने ध्यान से पढ़ा और वहाँ पर सर जॉन ने लेटर में लिखा था कि लाइट ब्रिगेड प्रोजेक्ट का जो आक्रमण है, जो हमला वो होने जा रहा था, वो स्टार्ट हो चुका था, यानी उसकी शुरुआत हो गई थी। और फिर वहाँ पर सर जॉन मैकफरसन ने यह भी लिखा कि आइए हम इस प्रोजेक्ट की सफलता की आशा करते हैं, यानी कि प्रार्थना कीजिए कि ये जो प्रोजेक्ट है, जो हमने अटैक किया है, उस कॉमेट के ऊपर ये सफल हो जाए। और अब वो जो स्पेस क्राफ्ट था जिसके अंदर न्यूक्लियर पावर थी, अब उसे छोड़ दिया गया था ताकि वो ऊपर जाए और कॉमेट से अंतरिक्ष में टकरा जाए और उसके रास्ते को बदल दे। लेकिन अब चिंता की बात ये थी, सबके मन में ये डर था कि क्या ये स्पेसक्राफ्ट जिसमें न्यूक्लियर पावर है, ये सही समय पर और सही जगह पर उस कॉमेट से टकराएगा और क्या सही समय पर इस न्यूक्लियर पावर से भरे हुए रॉकेट में धमाका किया जा सकेगा? और क्योंकि ये सारा काम रिमोट कंट्रोल से होना था तो उनके मन में ये डाउट्स थे कि क्या रिमोट कंट्रोल से ये जो रॉकेट में धमाका करना है, ये सही समय पर और सही जगह पर हो पाएगा? और यहाँ पर इस पैराग्राफ में हमें ये बताया गया है कि दत्ता दा अपनी ये चिंताएँ किसी के साथ बांट नहीं सकते थे, शेयर नहीं कर सकते थे। और वो जो घर में पूजा होती थी या दिवाली सेलिब्रेशन था या दूसरे फेस्टिवल थे, उनको उसमें पार्टिसिपेट करना पड़ रहा था और उन्हें दिखावा करना पड़ता था कि वो खुश हैं। और दिन के समय वो अपने आठ साल के पोते खोका के साथ खेलते थे और रात के समय अपनी टेलीस्कोप दिव्या से आसमान में देखते रहते थे। और वो रेगुलर तौर पर उस कॉमेट के ऊपर नज़र रखते थे और अब वो कॉमेट बिना टेलीस्कोप के भी नज़र आता था, वो काफ़ी पास आ गया था। और तब 18 नवंबर को ब्रिटेन से एक स्पेशल मैसेंजर आया और उसने एक टेलेक्स मैसेज, एक तरह से उसने एक चिट्ठी, एक लेटर मिस्टर दत्ता को दी और मिस्टर दत्ता ने जब उस लेटर को पढ़ा तो वो बहुत खुश हो गए और वो रसगुल्ले की शॉप की तरफ भागे, क्योंकि उस लेटर में ये मैसेज लिखा था जॉन मैकफरसन ने कि अब मैं पूरा विश, मुझे पूरा विश्वास है कि अब मैं 15 दिसंबर को क्रिसमस के प्रेजेंट खरीदूँगा।
अब ध्यान से समझिए स्टूडेंट्स कि यहाँ पर जो ये डेट दे रखी है, ये 18 नवंबर की है, जबकि 15 नवंबर को वो जो प्रोजेक्ट लाइट ब्रिगेड था, उसके अनुसार 15 दिसंबर 15 नवंबर को वो जो रॉकेट था जिसमें कि न्यूक्लियर पावर थी, उसे टकराना था उस कॉमेट के साथ और उसका रास्ता बदलना था। और उसके तीन दिन बाद 18 नवंबर को ये लेटर मिस्टर दत्ता के पास आता है। तो इसका ये मतलब हुआ कि 15 नवंबर को प्रोजेक्ट लाइट ब्रिगेड सक्सेसफुल हो गया, सफल हो गया, वो सही तरीके से टकराया, उसमें विस्फोट हुआ, धमाका हुआ और जो कॉमेट दत्ता था उसका रास्ता बदल गया। तो अब ये बात पक्की हो गई थी कि अब वो जो कॉमेट दत्ता है वो धरती से नहीं टकराएगा, उसका रास्ता बदल गया था, वो धरती के पास से गुजर जाएगा। इसीलिए उस लेटर में जॉन मैकफरसन ने यह लिखा था कि सब कुछ सही हो गया है और अब 15 दिसंबर को मैं क्रिसमस का प्रेजेंट खरीद लूँगा। तो इससे दत्ता दास समझ गए थे कि खतरा टल गया है और इसलिए वो मिठाई की दुकान पर भागे मिठाई खरीदने के लिए। और फिर 15 दिसंबर का दिन आया और वो जो कॉमेट दत्ता था वो अर्थ के बहुत पास आ गया, लगभग अस्सी हजार किलोमीटर। और तब लाखों लोगों ने उस कॉमेट को देखा और उसकी प्रशंसा की, लेकिन बहुत कम लोग ये जानते थे कि वे सब विनाश के कितने नज़दीक आ गए थे। और फिर वो कॉमेट आया और वहाँ से दूर चला गया, यानी कि धरती के पास से गुजर गया और फिर वो दिखना बंद हो गया। तब दत्ता दा को लगा कि अब वो इसके बारे में, कॉमेट के बारे में अपनी वाइफ से बात कर सकते हैं। और उन्होंने अपनी वाइफ से कहा कि देखो, वो धूमकेतु आया और चला गया, क्या अब तुम्हें इस बात का संतोष है कि उसने किसी तरह की तबाही नहीं बचाई? अब तो तुम उसके बारे में कुछ बुरा नहीं कहोगी? तब उनकी वाइफ ने कहा कि मैं मानती हूँ कि उस धूमकेतु ने कोई तबाही नहीं बचाई, लेकिन कुछ भी हो सकता था। और फिर उनकी वाइफ ने कहा, क्या आप जानते हो कि ये सब कैसे रुका, यानी कि वो बिना तबाही मचाए कैसे चला गया? और जब वो ये बात कह रही थी तो उनके अंदर बहुत कॉन्फिडेंस था। और तब यहाँ पर यह लिखा है कि दत्ता दा ने अपनी पत्नी की तरफ देखा और उन्हें ये लगा कि क्या मेरी पत्नी को उस प्रोजेक्ट लाइट ब्रिगेड के बारे में पता था? मैंने तो कभी उसको इस बारे में नहीं बताया। तब उन्होंने ध्यान से दोबारा से अपनी पत्नी से पूछा कि मुझे समझ नहीं आया तुम क्या कहना चाह रही हो। एक्चुअली जितने कॉन्फिडेंस के साथ उनकी वाइफ ने कहा था कि मैं जानती हूँ कि ये धूमकेतु यहाँ से बिना तबाही मचाए हुए कैसे चला गया, तो मिस्टर दत्ता का लगा कि शायद कहीं ना कहीं मेरी वाइफ को प्रोजेक्ट लाइट ब्रिगेड के बारे में पता था, लेकिन मैंने तो उन्हें कभी इस बारे में नहीं बताया, इसलिए वो थोड़ा डाउट में आ गए थे। इसलिए उन्होंने कहा कि मैं समझ नहीं पा रहा कि तुम क्या कह रही हो। तब उनकी वाइफ ने कहा, बड़ी साधारण सी बात है कि कोई तबाही नहीं मची क्योंकि हमने अपने घर में यज्ञ किया था।
तब मिस्टर दत्ता ने कहा, लेकिन मैंने तो कोई यज्ञ नहीं किया था, तुम्हें याद नहीं है? मैंने तो यज्ञ करने से और यज्ञ में बैठने से भी मना कर दिया था। तब उनकी वाइफ ने कहा हाँ ये बात तो ठीक है कि आपने यज्ञ में बैठने से मना कर दिया था, लेकिन गुरु जी ने इसका हल निकाल लिया था और उन्होंने कहा था कि अगर आपकी जगह आपका कोई वंशज इस यज्ञ में बैठ जाए तो भी यज्ञ पूरा हो जाएगा। तब हमने हमारे पोते यानी खोका को आपकी जगह यहाँ पर यज्ञ में बिठा दिया था। गुरुजी काफी समझदार हैं। और जब इंद्रानी देवी ये सब बातें मिस्टर दत्ता को बता रही थी, दत्ता दा को बता रही थी, तो उनकी आवाज़ में एक विजय की गूंज सुनाई दे रही थी कि देखो हमने यज्ञ कराया जिसकी वजह से जो द, आपका जो कॉमेट था जो आ रहा था धरती की तरफ वो बिना कोई तबाही मचाए चला गया। तो यहाँ पर हमें यह बात पता चली कि दत्ता दा ने जब यज्ञ में बैठने से मना कर दिया था तो गुरुजी ने बाकी सब लोगों को यानी कि उनकी वाइफ को और बाकी रिश्तेदारों को यह समझाया था कि कोई बात नहीं, दत्ता दा अगर यज्ञ में नहीं बैठना चाहते तो उनके पोते खोका को बिठा दो, यज्ञ पूरा हो जाएगा। तो इस तरह से उन्होंने यज्ञ को पूरा कर दिया था। और तब दत्ता दा ये कल्पना करने लगे कि कैसे उनका पोता खोका उस यज्ञ में बैठा होगा और उसने वो मंत्र बोले होंगे जो जो उसे समझ भी नहीं आते होंगे, और कैसे उसने आग में घी डाला होगा। और फिर उन्होंने उस मीटिंग के बारे में सोचा जहां दुनिया भर के बहुत सारे साइंटिस्ट, बहुत सारे एक्सपर्ट्स इस काम में लगे हुए थे कि किस तरह से वो उस धूमकेतु को धरती से टकराने से रोक सके, और इसके लिए वो बहुत ही प्रभावशाली तरीके से वहाँ पर कैलकुलेशंस कर रहे थे, काम कर रहे थे। लेकिन दत्ता दा के लिए इस बात पर विश्वास करना काफ़ी मुश्किल हो रहा था कि ये दोनों ही तस्वीरें, ये दोनों ही हालात आज के समय की है, आज के समाज की है। दत्ता दा उस खाई के बारे में तो जानते थे जो कि गरीबों को अमीरों से अलग करती है, और जो खाई पढ़े लिखों को अनपढ़ों से अलग करती है, और वो खाई जो अधिकार वालों को बिना अधिकार वालों से अलग करती है। यानी कि दत्ता दा को पता था कि समाज में कई तरह के गैप है, बुराइयां हैं। अगर कई लोग बहुत ज़्यादा अमीर है तो कई बहुत ज़्यादा गरीब है, कई बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे हैं तो कोई अनपढ़ है, कईयों के पास बहुत से अधिकार है तो कईयों के पास अधिकार नहीं है। लेकिन जो सबसे हानिकारक बात उन्हें नज़र आई, वो उन्हें नज़र आया वो गैप, वो खाई जो उन लोगों के बीच में है जिसमें एक तरफ तो वो लोग हैं जो कि तर्क पर चलते हैं, रीजंस पर चलते हैं, लॉजिक्स पर चलते हैं, और दूसरी तरफ वो लोग होते हैं जो कि अंधविश्वास पर चलते हैं। और उन्हें ये लगा कि ये जो खाई है ये सबसे ज़्यादा हानिकारक है, यानी कि ये जो अंधविश्वास वाले लोग हैं, ये जो अंधविश्वास करते हैं ये हमारे समाज के लिए सही नहीं है। और तब उन्होंने सोचा कि क्या कभी मानव समाज इस अंधविश्वास को ख़त्म करने में कामयाब होगा, सफल होगा या नहीं। और दत्ता दा को इस बात का उत्तर नहीं पता था।
यानी दत्तादा नहीं जानते थे कि हमारे समाज से ये अंधविश्वास कभी जाएगा या नहीं। आई होप स्टूडेंट्स आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.